आज हम करने वाले है चुटी सी स्टोरी नानी स् ग्लासेज तो हम सब रेडी है तो लेट स्टार्ट सबसे पहले मैं आपके लिए रीडिंग करूँगे एक्स्प्लेंड करूँगे उसके बाद हम सब सब आफिर करेंगे क्वेस्ट आजस Okay, so let's start नानी स् ग्लासेज नानी का चेश्मा नानी लॉस्ट हर ग्लासेज और शीकुट नाट फाइंड नानी का चेश्मा गुम गया था और उन्हे वो नहीं मिल रहा था नानी कीप्स लूसीं हर ग्लासेज नानी हमेशा ही चेश्मा खो़ देती है वेर डिड़ाइ कीप देम, शी ओल्वेस आइस, यह बच्चा बोल रहा है कि मेरी नानी कहती है मैंने कहा रख दिया, हमेशा ही यह पूछती रहती है, तो शी नीट्स मी टू बी हर आइस, तो फाइंड हर और आइस, तो यह बच्चा बोल रहा है, इसलिए नानी मुझे अपन आखे बनाकर अपनी आखे डूणती है, मतलब चश्मा डूणने के लिए कहती है, तो देखो यह है नानी, इनकी आखो पे चश्मा नहीं है ना, इनका चश्मा गुम गया है, और यह बच्चा उनसे बात कर रहा है, है ना, sometimes her glasses are in the bathroom, sometimes on her bed and sometimes on her head, तो यह बच्चा क्या बोल होता है, कभी-कभी उनका चश्मा जो होता है, वो बातरूम में होता है, कभी-कभी बेड़ पे पड़ा होता है, और कभी-कभी तो उनके सर पे ही लगा होता है, और उनको पता ही रही होता, I looked everywhere, in all the usual places, on her head, in the bathroom, inside the cupboard, तो यह बच्चा क्या बोलता है, उसने सारे usual places, usual मतलब Generally, उनके दाजी जहां पे पी चश्मा भूल जाती हो, सारा जगा देख लिया, जैसे कि उनके सर पे देख लिया, बातरूम में देख लिया, कबड में देख लिया, बैड के उपर भी देख लिया, I also looked under her favorite chair, and on the dining table, no glasses, no luck, वो बच्चा कहता है, मैंने उनके favorite chair के नीचे भी आये दे कोई favorite chair on की, उसके नीचे भी देख लिया, और dining table पे भी देख लिया, पर glasses तो नहीं मिले, कोई लख नहीं है, I asked her what she had done the whole day, तो बच्चा बोलता है कि इसने पनी नानी से पुझाय कि वो दिन भर क्या कर रही थी, दिन भर whole day, she said, I did nothing much today, some cooking in the kitchen, and some work in the garden, then I spend time in reading and knitting, तो नानी क्या बोलती है, मैंने कुछ खास तो नहीं किया, थोड़ा सा cooking किया था kitchen में, थोड़ा सा garden में पाइम किया था, और कुछ time मैंने spend किया था reading and knitting में, reading तो सबको बता है, what is knitting children, look here, यह देख यहापे क्या हो रहा है, knitting, sweater बुना जा रहा है, ना, so this is called as knitting, okay, and what is this, this is knitting yarn, यह जो है थागा है, woolen thread, इससे ही knitting के जाती है, sweater बनाया जाता है, यह वैसे कपडे बनाया जाते है, now you understood children, what is knitting and what is knitting yarn, now I had many clues, मतलब यह बचा बोल रहा है, मेरे पास बहुत सारे clues है, कि मुझे चश्मा कहां कहां डूणना चाहिए, क्योंकि उसने अल्रडी नान से पूछ लिया, कि आपने दिन बर क्या किया, तो नानी ने सब डीटेल में बताया, वो कहां कहां पे गई थी, क्या क्या कर रहे थी, तो वही जाकर वो चश्मा डूणने वाला है, यही उसका clue है, okay, so next what happens, I quickly looked around new places in the house, उसने कहां किया, फटा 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 ने ने जगा जग आ, I found the missing glasses, the glasses were wrapped in the knitting yarn, यह देखो, finally he got the glasses, इसे चश्मा मिल गया, कहां पे मिला था, यह जो knitting yarn है, इसके अंदर रप था, मतलब अंदर लपेटा गया था, गलती से, Now it's time for question answers, number 1, what did Nani lose, answer, Nani lost her glasses, number 2, where did the boy search for the glasses, answer, the boy searched her glasses everywhere, number 3, what did Nani do the whole day, answer, the whole day Nani did some cooking in the kitchen and some work in the garden, number 4, where did the boy find the glasses, answer, the boy found the glasses, says, wrapped in the knitting yarn, tell this story to your parents and the children in your neighborhood, अब यह activity आप के लिए है, आपको यह जो story हमने की है, यह अपने parents को और अपने नेवर के बच्चों को बतानी है, We have to do the storytelling for this story, okay, now there are some extra exercises for you all, fill in the blanks, यह देखो, आप यह फिल in the blanks है, इसको आपको अच्छे से रीट करके, यह blanks जो है, इसको फिल करना है, तो इसके लिए आप यह वीडियो को 5 minutes के लिए पॉस कर देना, और इसके answers लिख लेना, फिर मैं आपको answers दोंगी, Okay, and your time starts now, so please check the answers, A. The usual places the boy looked for the glasses were, on Nani's head, in the bathroom, inside the cupboard, on the bed, under her favourite chair, and on the Tani table, B. The whole day Nani did some cooking in the kitchen, and some work in the garden, she also spent time in reading and knitting, I hope आपको सब right answers मिले होंगे, और इसे के साथ हमारी आज के class खतम होगे, अगर आज के class अच्छी रहे तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेर केजिए, और अगर अभी तक आपने मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो जरूर सब्सक्राइब दरें, इससे आपको मेरे सारे upcoming वीडियोस easily मिनते रहेंगे,